हेलो फैंस वक्तरा नए वीडियो में आज के हम वीडियों करने वाले हैं। फौनट डिस्प्ले साइस के बारे में। जैसे के हम as00us किस तरहते से in distracting'd Act कर सकते हैं। तो हॉक्ण में बात करने वाला हुं, तो चलिए फैंस वीडियों कुछुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर नहीं है तो चैनल को सप्लाई को वीडियो को लाइक कर दीजे सबसे पहले फैन सेटिंग पर चलते हैं तो क्लिक कर लेंगे क्लिक करने के बाद आपको इस तरह की का इकन शोब जाएगा आपको यहां पर क्या करना होगा थोड़ा सा उपर की सेट स्कॉल करना है और आपको इस वाले ओप्शिन पर क्लिक करना है क्लिक करने के बाद आपको इस तरीकी का इकन शोग जाएगा आपको यहाँ पर क्या करना होगा थोड़ा सा उपर की सेट्स कॉल करना है और फॉंट एंड डिस्पले साइस पर जाना है यहाँ पर जाने के बाद आपको इस तरीकी का इकन शोग करेगा आपको यहाँ पर क्या करना होगा जैसे कि आप देख सकते हैं थोड़ा सा उपर की सेट स्कॉल करेंगे और यहां पर आपको देखने के लिए मिलता है फॉंट साइस थो font size को up increase कर सकते हैं Display size को भी हम यहां這 इंक्रीज कर सकते हैं और यहां पे रहते हैं apply करना होगा apply करने के बाद आप कोई flow appаж ओ जाए का इंक्रीज हो जायगा या यहां बहुत ही लार्ज हो जाएगा तो आप देख सकते हैं कितना वाले option पर जाएंगे और आपको यहां पर search कर लेना है font and display size यह देखिए आगे इस पर हम click करेंगे click करने के बाद आपको इस तरीकी का icon show हो जाता है आपको इसको उपर की set scroll करना है और यहां से font size को decrease कर देना है display size को भी decrease कर देना है और apply कर देना है apply करते हैं आपका यह decrease हो जाएगा और आप देख सकते हैं इसमें और भी settings है जैसे कि आप लेक्रिक करेंगे तो बहुत ही light हो जाएगा आपका साइड है इस तरीकी से यूज़ कर सकते हैं उमीद है फैंस वीडियो बतना है कि वीडियो बतना है तो चैनल को स्प्राइब को लाइक कर दीजे मिलते हैं एक वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार